Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और भाई इंतज़ार कर रहे होंगे इस प्यारी सी वीडियो का। सो, जैसा कि आप सभी जानते हैं class 9 के प्यारे प्यारे बच्चों से बच्चों के लिए मैंने एक बहुत ही प्यारा सा फिजिक्स का चैप्टर स्टार्ट किया है जिसका नाम है motion यानी कि गति। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना है आपने। आज के इस प्यारे से सेशन में, इस प्यारे से वीडियो में हम motion यानी गति के बारे में पढ़ेंगे। इसी के साथ साथ गति में हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो आज हम पढ़ेंगे एकसमान वृत्तीय गति के बारे में। सो काफ़ी ज़्यादा आपको मज़ा आने वाला है आज के इस प्यारे से पार्ट में, क्योंकि हम एकसमान वृत्तीय गति को डिस्कस करेंगे। इसी के पहले भाई आपने अगर इसके पहले के सेशंस नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा, और अगर उन वीडियोस को देखने के बाद भी कोई प्रॉब्लम हो तो वो ज़रूर कमेंट करके पूछिएगा। अब बात आती है कि मैम वो वीडियोस हमें क्यों देखने के लिए बोल रहे हैं। बेटा आप नहीं देखोगे तो आपके डाउट्स क्लियर नहीं होंगे और आगे की क्लासेस आपको समझ में नहीं आएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को इसी के साथ। यदि आप बेटा क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ में किसी भी क्लास में है, so Magnet Brains Hindi medium channel पर आप अपने सब्जेक्ट की क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। किसी भी क्लास को देखने के लिए आपको कोई कोर्स बिल्कुल भी परचेस नहीं करना है और ना ही किसी प्रकार की कोई पेमेंट करना है, क्योंकि Magnet Brains प्रोवाइड कराता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी के साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारे चैनल पर भाई जितनी भी क्लासेस होती हैं ना, वो सब अरेंज फॉर्मेट में होती है, जहां बेसिक से लेकर बिल्कुल एडवांस लेवल हम आपका करवाते हैं क्लियर। कहाँ से कहाँ तक? बेसिक से लेकर एडवांस लेवल हम आपका करवाते हैं क्लियर और आपके सारे डाउट्स करते हैं सॉल्व। इसी के साथ जितना भी आपको पढ़ाते हैं उन सबके नोट्स आपको कहाँ पर मिलेंगे, सो उसकी लिंक आपको नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो, आपको ऐसा लगता होगा कि मैम आपने आज की क्लास में हमें जो पढ़ाया है इसके पहले की क्लास के नोट्स कहाँ मिलेंगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सब मिलेगा। ओके, और हम पांच स्टेट को कवर करते हैं। जैसा कि आपको पता है हर वीडियो में मैं ये चीज़ मेंशन करती हूँ कि अगर आप यूपी बोर्ड के हैं, bihar board के हैं, राजस्थान बोर्ड के हैं, दिल्ली बोर्ड के हैं या फिर एमपी बोर्ड के हैं, सो एमपी, यूपी, बिहार, दिल्ली, राजस्थान, ये पांचों स्टेट बोर्ड को हम कवर करते हैं। सो यदि आप भी इनमें से, इन पांचों में से किसी भी स्टेट के स्टूडेंट्स हैं और आप हिंदी मीडियम से हैं, सो यस आप मेरे इन सेशंस को देख सकते हैं। सो स्टार्ट करना चाहिए, आई थिंक पूरी इन्फॉर्मेशन हो गई, पूरी जानकारी हो चुकी है। सो बेटा ध्यान से सुनिएगा, एकसमान वृत्तीय गति पढ़ने के पहले उससे रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट्स हमें पढ़ने होंगे। जैसे जब वस्तु के वेग में परिवर्तन होता है, यानी कि यहाँ पर क्या बात चल रही है कि कोई वस्तु है उसके वेग में, यानी कि बेटा किस में, उसकी वेलोसिटी में परिवर्तन होता है तो हम कह सकते हैं कि वह वस्तु कैसी है, त्वरित हो रही है। हम क्या कह सकते हैं कि वह वस्तु त्वरित हो रही है।
वेग में यह परिवर्तन वेग के परिमाण या गति की दिशा या फिर दोनों के कारण हो सकता है। अच्छा, इसे पढ़ने के पहले थोड़ा सा पीछे चलते हैं। जब वस्तु के वेग में परिवर्तन होता है तो हम ऐसा कहेंगे कि वस्तु में क्या हो रहा है भैया, उसमें त्वरण हो रहा है, वस्तु एसेलरेट हो रही है, उसमें त्वरण उत्पन्न हो रहा है, वे त्वरित हो रही है। लेकिन ये कब होगा? जब उसकी वेलोसिटी में चेंज होगा। मैम ये वेलोसिटी क्या होती है? सो याद करिए, मैंने आपको बहुत अच्छे से पढ़ाया है कि भैया सुनो, वेलोसिटी यानी वेग और चाल में अंतर होता है। वेलोसिटी क्या होती है? तो जब भी हम विस्थापन को समय से भाग देते हैं, किसको किससे भाग देते हैं? सो जब भी हम विस्थापन को भाई समय से भाग देते हैं, सो वहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं? सो वहाँ से हम निकाल सकते हैं किसको? तो हम वहाँ से वेलोसिटी वेग को निकाल सकते हैं। और चाल कैसे निकलती है? दूरी को समय से भाग देकर। अब बात आती है क्या कि जब वस्तु के वेग में चेंज यानी परिवर्तन होता है तो यस, हम बिल्कुल कह सकते हैं कि वह वस्तु एसेलरेट हुई है, यानी कि उसमें त्वरण हुआ है। इसी के साथ वेग में यह परिवर्तन वेग के परिमाण या फिर गति की दिशा या फिर दोनों के कारण ही हो सकता है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि मैम ये चेंज हो कैसे रहा है? तो सुनो, ये वेग के परिणाम के परिमाण के कारण भी हो सकता है, यानी उसके मैग्नीट्यूड के कारण भी हो सकता है, इसी के साथ साथ गति के डायरेक्शन के कारण भी हो सकता है, या फिर दोनों ही इसके पीछे रीजन हो सकते हैं। सो परिमाण, दिशा दोनों ही कारण हो सकती है। क्या आप एक उदाहरण के बारे में सोच सकते हैं? एक एग्जाम्पल अपने दिमाग में सोचिए, इमेजिन करिए कि जिसमें एक वस्तु अपने वेग में परिवर्तन को नहीं बदल रही है, यानी कोई वस्तु है उसकी वेलोसिटी में चेंज ही नहीं हो रहा है, परंतु अपनी गति की दिशा को बदल रही है, लेकिन उसकी गति की जो डायरेक्शन है वो चेंज हो रही है। अब आपको ये काम करना है बेटा कि मैं जो बोल रही हूँ इसके बाद अब वीडियो को पॉज करो और अब मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर देना। इसके बाद मेरे इतना बोलने के बाद वीडियो को पॉज करो, आंसर दो। क्या लगता है इसका क्या आंसर होगा? सो क्वेश्चन फिर से सुनो, क्या आप एक उदाहरण के बारे में सोच सकते हैं जिसमें एक वस्तु अपने वेग में वेग के परिमाण को नहीं बदल रही है, लेकिन अपनी गति की दिशा को चेंज कर रही है? तो आपको इसका आंसर मुझे देना है। मैं देखती हूँ कितने बच्चे इसका सही आंसर देते हैं और समझते हैं इसे हम कि किसी बंद पथ पर एक वस्तु की गति का उदाहरण लें। अब हमें क्या बोल रहे हैं कि एक काम करो, एक बंद पथ लो, यानी कि एक बंद मार्ग ले लो, रास्ता ले लो, और एक वस्तु की गति का यहाँ पर हम उदाहरण दे सकते हैं। सो ये है हमारे पास पूरा का पूरा चित्र सात दशमलव आठ। मैम ये चित्र कहाँ से मिलेगा? सो बेटा आपके ncert में दिया है ना, वहां पर मिलेगा। इन चारों डायग्राम्स चित्र की सहायता से ही, इन चारों चित्र की सहायता से ही हम हर एक पार्ट को यहाँ पर समझेंगे। सो किसी बंद या पथ या मार्ग पर एक वस्तु की गति का उदाहरण लेने को कहा जा रहा है। अब हमसे कह रहे हैं कि एक एथलीट धावक को एक आयताकार पथ ABCD के अनुदिश ये दर्शाता है। ठीक है भैया, ये है हमारे पास पहला सात दशमलव आठ का पहला चित्र, पहला डायग्राम, जहां हम देख रहे हैं आयताकार पथ। क्या ये एक आयताकार पथ है? बिल्कुल। हमने देखा कि ये ए पॉइंट है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। हमने क्या देखा, माना एक एथलीट पथ के सीधे भागो। अब एक एथलीट है यानी कि एक धावक है और वो इन रास्तों के सीधे जो भाग है उन पर, जैसे ए से बी पर, बी से सी पर, सी से डी पर एंड अगेन डी से कहाँ पर, ए पर, एक समान चाल से दौड़ रहा है। तो एक चीज़ तो हमें पता चल गई कि यहाँ चाल कैसी है, एक समान, और जो धावक है उसने यहाँ से चलना शुरू किया। पहले उसने अपनी दिशा चूज करी कि उसे ए से उस आयताकार, अगर हम बात करें मार्ग की, उस आयताकार पथ की बात करें, सो ऑब्वियस सी बात है उस आयताकार पथ पर चलने के लिए उसको दिशा यही वाली चूज करनी होगी जिससे वो ए से किस पॉइंट पर आया, बी पर आया। बी से अब किस पॉइंट पर जाएगा, सी पॉइंट पर जाएगा, सी से किस पॉइंट पर जाएगा, डी पॉइंट पर जाएगा, और डी से अगेन किस पॉइंट पर आएगा, ए पॉइंट पर। समझ में आई बात की नहीं कि एक एथलीट पथ के सीधे भागो ए बी, तो ये रहा ए बी, फिर बी सी, फिर सी डी, और डी के बाद क्या ए पर एक समान चाल से दौड़ता है। अपने आप को पथ पर बनाए रखने के लिए कौन, कोनों पर वे शीघ्रता से अपनी चाल बदलता है। बिल्कुल सही बोला है। अच्छा एक बात बताओ, उसे अगर इससे इस पॉइंट पर जाना है सो अपनी जो चाल है, या हम ऐसा कहें उसको देखना तो पड़ेगा ना कि यहाँ से इसको जाना है, तो वो यहाँ टर्न लेगा। तो अपने आप को पथ पर बनाए रखने के लिए कोनों पर वह शीघ्रता से अपनी चाल को बदलता है। यहाँ से याद आ, यहाँ आया, फिर उसने अपनी चाल चेंज की, फिर यहाँ की, फिर यहाँ की। समझ रहे हो ना, एक चक्कर पूरा करने में उसे कितनी बार अपनी गति की दिशा बदलनी पड़ी। वीडियो को पॉज करके आंसर दो कि कितनी बार उसने अपनी गति की दिशा को बदला है। तो ध्यान से सुनेंगे, यहाँ ये स्पष्ट है कि आयताकार पथ पर एक चक्कर लगाने के दौरान उसने चार बार अपनी गति की दिशा बदली है। पहली बात तो उसे यहाँ से यहाँ पर आने में सोचना पड़ गया होगा। देखो भाई, उसको बिल्कुल दिशा के अनुसार, उस आयताकार मार्ग के अनुसार ही तो चलना है। जब उसे पता है यहाँ से बी पर पहुंचना है तो भैया ऐसे ही चलना होगा, फिर यहाँ ऐसे चलना होगा, तो फिर टर्न लिया, फिर टर्न, टोटल चार बार टर्न हुआ कि नहीं। तो ये स्पष्ट है कि भाई आयताकार पथ पर एक चक्कर, इस पूरे एक चक्कर की बात करें, इसे लगाने के दौरान उसने चार बार अपनी गति की दिशा को चेंज किया होगा, यानी कि बदला होगा। ओके डन, पक्का सब समझ में आ रहा है ना? अरे भाई देखो, क्लासेस समझ में आ रही हैं, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते चल रहे हैं, सो लाइक शेयर करना आपको नहीं भूलना है। ओके नाउ नेक्स्ट पॉइंट की तरफ आते हैं। ये पूरा समझ में आ गया। ओके।
अब बात आती है कि अब मान ले कि एथलीट आयताकार पथ के स्थान पर, अब ये कहाँ पर था, आयताकार पथ पर ही चल रहा था। अब इसके स्थान पर षटकोणीय पथ, ये रहा वो षटकोणीय पथ। अब इस बी चित्र की तरफ ध्यान से देखो, इस षटकोणीय पथ को ध्यान से देखेंगे, हमने क्या देखा, ये ए है, बी है, सी, डी, ई, एफ, और वापस से क्या दिख रहा है हमें, ए दिख रहा है। मतलब हमें छह कोण दिख रहे हैं कि नहीं, कोने दिख रहे हैं, one two three four five six. ठीक है भैया, षटकोणीय पथ जो है उसमें हमें छह कोने तो दिख गए। ओके, सो अब मान लीजिए कि एथलीट आयताकार पथ के स्थान पर षटकोणीय पथ A B C D E F के अनुदिश दौड़ रहा है, जैसा कि चित्र सात दशमलव आठ बी में दर्शाया यह प्रदर्शित है। हमने देखा भैया ए ने चलना यहाँ से शुरू किया, यहाँ गया, फिर यहाँ ये, फिर ये, फिर ये, यहाँ तक आया, और ऑब्वियस सी बात है कि वो पूरा एक चक्कर कर रहा है तो यहाँ पर वापस भी तो आएगा, है कि नहीं है। तो इस स्थिति में एथलीट को एक पूरा चक्कर करने में छह बार अपनी दिशा को बदलना होगा। भैया ये षटकोणीय पथ है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ छह बार उसने अपने डायरेक्शन चेंज की। यदि वो पूरा एक चक्कर लगाता है तो, यदि पथ षटकोणीय षटभुजाकार ना होकर, अब कह रहे हैं कि भाई मान लो कि यदि यहाँ पर छह भुजाएं नहीं होती तो ना होकर सम अष्टभुजाकार पथ यानी A B C D E F G H हो, जैसा कि कहाँ पर है ये चित्र सात दशमलव आठ सी में, तो, तो फिर क्या होगा, सोच के देखो भैया, तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है चेंज होगा, परिवर्तन होगा। हमने क्या देखा, A B C D E F G H, A से बी गया, बी से सी आया, सी से डी आया, डी से ई एफ जी एच, और वापस से कहाँ पर आ गया, ए पर। ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, भैया ये अष्टकोणीय पथ ही तो है, तो आठ कोण तो होंगे, आठ कोने भी जिसे हम बोल सकते हैं। यहाँ हमें आठ अलग अलग कोने दिखाई दे रहे हैं। अब देखो ये देखा गया है कि पथ की भुजाओं की संख्या में देखो भाई वृद्धि तो है ही, साथ ही एथलीट को अपने मुड़ने के लिए संख्या में भी क्या करनी होगी, वृद्धि करनी होगी। एथलीट को बार बार जो है यहाँ पर चेंज करना होगा ही। एक चीज और, एक एथलीट यानी धावक की विभिन्न आकृतियों के एक बंद पथ पर गति कैसे हो रही है उस पर चर्चा चल रही है, ध्यान रखना। नाउ अगर हम अनिश्चित रूप से पथ की भुजाओं की संख्या बढ़ाएं तो उन भुजाओं का आकार कैसा होगा। अभी तो हमने देखा था कि सब कुछ निश्चित था, है ना, हमने प्रॉपर यहाँ पर जाना कि ये आयताकार है, ये षटकोणीय है, ये अष्टकोणीय है। अच्छा, ये वृत्तीय पथ भी आपको दिखाई दे रहा है जिस पे अभी चर्चा होगी। पर अगर हम अनिश्चित रूप से पथ की भुजाओं की संख्या बढ़ाएं तो उन भुजाओं का आकार कैसा होगा। तो सुनो, यदि आप ऐसा करते हैं तो भैया आप पाएंगे कि सभी भुजाओं की लंबाई जो है वो घटकर एक बिंदु के समान हो जाएगी और पथ का आकार लगभग वृत्त के समान हो जाएगा। किसके समान? एक वृत्त यानी एक सर्कल के समान हो जाएगा। अगर एथलीट एक वृत्तीय पथ पर नियत परिमाण वाले वेग के साथ दौड़ता है तो उसके वेग में परिवर्तन केवल गति की दिशा में परिवर्तन के कारण होता है। इसलिए वृत्तीय पथ पर दौड़ता हुआ एक एथलीट त्वरित गति का ही क्या होगा, एक एग्जाम्पल होगा। समझे कि नहीं? तो हमने देखा कि ये है वृत्तीय पथ। अगर एथलीट इसके चारों तरफ घूम रहा होगा, एथलीट क्या हो रहा होगा, इसके चारों तरफ घूमेगा, तो हमने क्या देखा है कि एथलीट एक वृत्तीय पथ पर नियत परिमाण वाले वेग, उसका नियत वेग कैसा होगा, नियत होगा, और उसी के साथ वो दौड़ेगा और उसके वेग में परिवर्तन केवल कब होगा, जब गति के दिशा में परिवर्तन होगा, क्योंकि इस वृत्तीय पथ में घूमने के लिए उसको अपनी गति की दिशा में परिवर्तन तो करना पड़ेगा। ये अब हम बोल सकते हैं कि वृत्तीय पथ पर दौड़ता हुआ एक एथलीट यानी कि भैया जो धावक है ना बेटा, वो क्या कर रहा है, त्वरित गति का एक एग्जाम्पल है। कौन सी गति का उदाहरण है? त्वरित गति का एक उदाहरण है। डन, चलिए वेल डन। अब यहाँ पर भी पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर। नाउ नेक्स्ट आते हैं, ये पूरा पढ़ने के बाद यहाँ पर, ठीक है, हम जानते हैं कि त्रिज्या यानी कि आपको दिख रहा है आर वाले वृत्त की परिधि जो कि क्या होती है, टू पाई आर होती है, बिल्कुल सही बोला है। आम हम जानते हैं कि त्रिज्या आर वाले वृत्त की परिधि टू पाई आर होती है। अगर एथलीट आर त्रिज्या वाले वृत्तीय पथ का एक चक्कर लगाने में भैया समय तो ले रहा होगा, टी सेकंड का समय लेता है, तो भैया उसका वेग क्या होगा, वी क्या होगा, ये हमसे पूछा है। तो सुनो सुनो सुनो, अगर हमसे बोल रहे हैं कि उसका वेग यानी कि वी होगा, फॉर्मूला क्या होगा, टू पाई आर अपॉन में टी। बेटा ध्यान रखना इससे कि अगर हम उसका वेग निकाल रहे हैं सो टू पाई आर अपॉन में टी इसका क्या होगा फॉर्मूला। जब एक वस्तु वृत्तीय रास्ते पर एक समान चाल से चलती है तब उसकी गति को ही हम क्या कहते हैं, एक समान वृत्तीय गति कहते हैं। तभी हम उसे क्या कहते हैं, एक समान वृत्तीय गति कहते हैं। समझ पाए कि नहीं समझ पाए? सारे कॉन्सेप्ट आपको डन लगे कि नहीं? ओके, नाउ आते हैं अब अब हमारी एक्टिविटी की तरफ। ये प्यारी सी एक्टिविटी आपकी काफी ज्यादा हेल्प करेगी, आपको और भी अच्छे से कॉन्सेप्ट को क्लियर करेगी, आपके कॉन्सेप्ट को। तो सुनो, ये है हमारे पास क्रियाकलाप सात दशमलव ग्यारह। सोचो हम सात दशमलव ग्यारह क्रियाकलाप पे पहुंच गए और पहले दिन से मैं कह रही हूँ कि भाई सारी एक्टिविटीज इंपॉर्टेंट है, सारे क्रियाकलाप इंपॉर्टेंट है, एक भी एक्टिविटी को छोड़ना नहीं है। तो अब सुनो, एक धागे का टुकड़ा लेने को बोला जा रहा है, या आपको एक लड़का दिख रहा है और इस लड़के का नाम क्या है? सो इस लड़के का एक बहुत ही प्यारा सा नाम है जो कि है चीकू।
तो पत्थर नियत परिमाण के वेग से वृत्तीय पथ को निर्दिष्ट कर रहा है। इसका क्या मतलब है, चलो जानते हैं। होता क्या है, हमसे एक्टिविटी कह रही है कि एक धागे का टुकड़ा लेना है, ठीक है, हम ले लेते हैं। तो हमने क्या देखा कि एक धागे का टुकड़ा लो और उसका जो छोर होता है उस पर एक छोटे से पत्थर को बांध दो। धागे के एक दूसरे छोर को पकड़ो और पत्थर के वृत्तीय पथ पर नियत चाल से घुमाएं, जैसा कि यहाँ पर बताया है। भैया एक धागा लो, उसके किनारे पर एक छोटा सा पत्थर बांधो और फिर उसे गोल गोल घुमाने को कहा जा रहा है। अब पत्थर सहित धागे को छोड़ दो। अब एक बात बताओ, जैसे ही आप धागे को छोड़ोगे पत्थर के साथ ही छूटेगा वो तो, है ना। अभी तक उसे हम गोल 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 घुमा रहे थे, आप कह रहे हैं पत्थर के साथ उस धागे को छोड़ दो। क्या आप बता सकते हैं कि धागा छोड़ने के बाद पत्थर किस दिशा में जाएगा? अभी हम इसको ऐसे घुमाए जा रहे हैं, घुमाए। अच्छा, आपको भी पता है जब हम घुमाना बंद कर देंगे या हम छोड़ देंगे तो वो किसी भी डायरेक्शन में चला जाएगा जिस डायरेक्शन में हम उसे छोड़ना चाह रहे होंगे। सो हमने क्या देखा कि इस क्रिया को बार बार दोहराने को कहा जा रहा है। अब पत्थर सहित धागों को छोड़ दो। अब क्या बोल रहे हैं कि क्या आप बता सकते हैं कि धागा छोड़ने के बाद पत्थर किस दिशा में जाएगा, किस डायरेक्शन में जाएगा। इस क्रिया को बार बार दोहराएं और वृत्तीय पथ के अलग अलग जगहों से पत्थर को छोड़ें। मतलब देखो, इसमें कोई पैसा तो खर्च हो नहीं रहा है, एक छोटू सा धागा लेना है, कॉर्नर पे पत्थर बांधना है, अलग अलग डायरेक्शन में छोड़ो, कभी इधर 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 इधर, आपको बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी। और ये देखें कि पत्थर के गति करने की दिशा समान है या नहीं है। पत्थर के गति करने की जो दिशा है क्या वो समान है, यस और नो, ये भी आपको देखना है। तो सुनो, ध्यानपूर्वक देखने पर आप ये पाएंगे कि पत्थर वृत्तीय पथ के स्पर्श रेखीय सीधी रेखा के साथ गति करता है। हमने क्या बोला कि इससे हमें ये पता चलेगा कि जो पत्थर है भाई वो वृत्तीय पथ के स्पर्श रेखीय सीधी रेखा के साथ क्या करता है, गति करता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब पत्थर को छोड़ा जाता है तो वह उसी दिशा में जाते, उसी दिशा में गति जारी रखता है जिस दिशा में वह छड़, छड़ वह जो है वो गति कर रहा है। फिर से सुनेंगे, ऐसा इसलिए होता है, कब होता है भैया, क्योंकि जब पत्थर को जैसे ही छोड़ा जाता है तो वह उसी दिशा में गति जारी रखता है, उसी दिशा में गति जारी रखता है जिस दिशा में उस छड़ वह गति कर रहा है। अगर मैं एक पत्थर ऐसे घुमा रही हूँ, घुमा रही हूँ, घुमा रही हूँ, जैसे मैं छोड़ दूंगी तो वो उसी दिशा की तरफ ही तो जाएगा ना। तो इससे पता चलता है कि जब किसी पत्थर को वृत्तीय पथ पर घुमाया जाता है तो उसकी गति की दिशा प्रत्येक बिंदु पर क्या होती है, परिवर्तित। क्योंकि मान लीजिए कि अगर मैं यहाँ पर खड़ी हूँ, जो कि मैं नहीं हूँ, एक लड़का है जिसका नाम है चीकू, मान लेते हैं कि ये रस्सी है और इसके हाथ में क्या है, कोई पत्थर, और ये इसको क्या करने में लगा है, घुमाने में। अगर ये इसने ये यहाँ तक लेकर गया, लेकिन अगर इसने उसको पूरे तरीके से नहीं घुमाया, मान लो यहाँ ले जाके छोड़ दिया तो फिर तो ये ऐसे जाएगा, यहाँ छोड़ देंगे तो ऐसे ऐसे ऐसे, तो जहाँ छोड़ोगे वो कुछ इस प्रकार से उस दिशा में चला जाएगा। तो उसे घुमाने के लिए पहली बात फोर्स तो लग ही रहा है, बल तो लग ही रहा है, लेकिन वेरी इंपॉर्टेंट कि उसे एक वृत्तीय पथ पर लेकर चलना है, तो उसे घुमाना तो पड़ेगा ही पड़ेगा, और अगर नहीं उसे छोड़ देंगे तो वो किसी एक दिशा में जाकर गिर जाएगा। ठीक है, चलिए समझ में आ रहा है ना। अब सुनो, अगर मज़ा आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है भाई, class 9th में पहुंच चुके हैं अब आप, और बहुत ही प्यारा सा एक चैप्टर पढ़ रहे हो, बहुत खूबसूरत सा चैप्टर पढ़ रहे हो, इसीलिए थोड़ा सा सीरियस होके ही पढ़ना। तो सुनो, जब कोई एथलीट खेल प्रतियोगिता में एक चक्र या गोले को फेंकता है, आप कह रहे हैं कि भैया एक एथलीट यानी कि धावक है, वो क्या कर रहा है, कोई गेम का कंपटीशन है उसमें एक चक्र या गोले को फेंकने का काम कर रहा है, तो वह उसे अपने हाथों में पकड़ता है तथा अपने शरीर को घुमाकर उसे वृत्तीय गति जो है प्रदान करता है। जी हाँ, बिल्कुल सही कहा है। इच्छित दिशा में एक बार छूटने के बाद गोला या चक्र उसी दिशा में गति करता है। जी हाँ, जिस दिशा में वह छोड़ते समय गति कर रहा था, हमने जाना अभी कैसे। ये ठीक उसी प्रकार है जिस प्रकार उक्त उक्त क्रियाकलाप में पत्थर के लिए वर्णित है, जैसा कि अभी हमने यहाँ पर पढ़ा, ठीक उसी प्रकार से इसके बारे में भी बताया गया है। ओके, तो हमने जाना कि जब कोई एथलीट खेल प्रतियोगिता में एक चक्र या गोले को फेंकने का काम करता है तो वह उसे अपने हाथ में पकड़ता है और शरीर को घुमाकर उसे वृत्तीय गति जो है प्रदान करता है। इच्छित दिशा में एक बार छूटने के बाद गोला या चक्र उसी दिशा में गति करने लगता है जिस दिशा में वह छोड़ते समय गति कर रहा था, जैसा कि हमें इसके पहले अभी जो जस्ट क्रियाकलाप एक्टिविटी की है उसमें बताया गया है। एंड लास्ट आइएगा, सबसे लास्ट, फिर ये फिनिश हो जाएगा। छोटा सा ही था, बहुत बड़ा पार्ट या बहुत बड़ा सेक्शन ये नहीं था, तो ध्यान से सुनेंगे। वस्तुओं की एक समान वृत्तीय गति के बहुत से चिर परिचित उदाहरण हैं। अब अगर आपके पेपर में पूछे कि आप बताइए भैया एक समान वृत्तीय गति के उदाहरण कौन-कौन से हो सकते हैं, क्या कहा मैंने आपसे कि आप आंसर बताइए एक समान वृत्तीय गति के उदाहरण कौन-कौन से हो सकते हैं, तो आप बता देना चंद्रमा एवं पृथ्वी की गति, पृथ्वी के चारों ओर वृत्तीय कक्षा में घूर्णन करता हुआ एक हमारा प्लेनेट हो जाएगा, सॉरी प्लेनेट कह रहे उपग्रह हो जाएगा, और वृत्तीय पथ पर नियत चाल से चलता हुआ साइकिल सवार। तो हमने क्या देखा कि पृथ्वी के चारों ओर वृत्तीय कक्षा में घूर्णन करता हुआ एक उपग्रह हो जाएगा और वही वृत्तीय पथ पर एक नियत चाल से, कांस्टेंट बोल सकते हैं, नियत चाल से चलता हुआ साइकिल सवार हो जाएगा। आप अपने पेपर में ये एग्जाम्पल लिखकर आ सकते हैं और किस में लिखकर आ सकते हैं, वृत्तीय, एक समान वृत्तीय गति में। ओके डन। चलिए दैट्स इट, इस वीडियो के लिए इतना ही। सो आई होप कि आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए हो। सो आई होप कि आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया हो। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो सो भैया लाइक कर दीजिएगा, इसे शेयर नहीं किया हो सो ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। एंड वेरी इंपॉर्टेंट, हमारे इस प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। बेटा वाईटी पर आप हमारी लाइव क्लासेस ले सकते हैं, एप्लीकेशन के थ्रू भी आप हमसे जुड़ सकते हैं एंड वेरी इंपॉर्टेंट वेबसाइट के थ्रू भी आप हमारी जो क्लासेस हैं वो अटेंड कर सकते हैं। इसी के साथ ई नोट्स और ई बुक की जो लिंक है वो नीचे मिलेगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। ये है हमारे Magnet Brains के कुछ अदर प्लेटफॉर्म्स। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहती हूँ हिंदी इंग्लिश मीडियम के ये हैं टॉप कोर्सेज, जैसे है CBSE board, Delhi board, bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, Vedic maths crash course and very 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 important spoken English. So आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो आपको कैसे मिली है, आई होप कि ये पूरा चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब हम इसके आगे की कहानी को नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। काफ़ी सारा पार्ट हमें पढ़ना भी है, जैसे पाठ्यगत प्रश्न, M C Qs, M I Qs, N C E R T solution और यस इसके अलग से न्यूमेरिकल की भी क्लास आएगी। तो टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you class.